ऐसी पहाड़ों की घाटी जहां रंग बिरंगे फूल खिले हों, जहां हर तरफ तरह तरह के प्राकृतिक फूल अपनी खुशबू बिखेर रहे हों, ऐसी जगह का दीदार हर कोई करना चाहता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं विश्वविख्यात फूलों की घाटी की, जिसे देखने हर साल देश विदेश से लाखों सैलानी आते हैं और लौटते वक्त यहाँ की पर्वत श्रृंखलाओं से दोबारा आने का वादा करके जाते हैं। यहाँ आपको फूलों की घाटी से रूबरू होने का मौका मिलता है, जहाँ रंग बिरंगे फूलों की प्रजातियां लोगों का मन मोह लेती हैं। प्रकृति प्रेमियों के लिए ये जगह स्वर्ग से कम नहीं।
वर्तमान में Valley of Flowers में लगभग 50 स्पीशीज़ के जो फ्लावर्स हैं वो अभी खिले हुए हैं और जुलाई मंथ में और भी स्पीशीज़ के फ्लावर्स हैं उनके खिलने की भी जो है वो उम्मीद है।
स्थानीय लोग फूलों की घाटी को परियों का निवास भी मानते हैं, जिसकी वजह से वो लंबे समय तक यहाँ जाने से कतराते थे। उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित फूलों की घाटी की खोज 1931 में फ्रैंक स्मिथ और उसके साथी होल्डसवर्थ ने की थी, जो एक ब्रिटिश पर्वतारोही थे। उनकी इस खोज से फूलों की घाटी विश्वविख्यात हो गई। बेहद कम लोग ये जानते हैं कि फूलों की घाटी का उल्लेख हमारे धर्म ग्रंथों में भी मिलता है। मान्यता है कि राम रावण युद्ध के दौरान लक्ष्मण के मूर्छित होने के बाद हनुमान जी इसी स्थान से उनके लिए संजीवनी बूटी लेकर गए थे। दरअसल इस उच्च हिमालय क्षेत्र में बहुमूल्य जड़ी बूटियां पाई जाती हैं, जो कई बीमारियों में रामबाण मानी जाती हैं।
आज 30 जून को राज्य सरकार एवं भारत सरकार से प्राप्त गाइडलाइंस के अनुसार Valley of Flowers को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। पर्यटकों को एक कोविड नेगेटिव रिपोर्ट के साथ में एंट्री दी जाएगी और उन्हें कोविड जो प्रोटोकॉल के नियम हैं उसका पालन करना अनिवार्य होगा।
तो फिर किस बात का इंतजार है? अपना बैग पैक कीजिए और आप भी आइए और फूलों की घाटी का दीदार कीजिए। फूलों की घाटी घूमकर कोरोना के दिए सारे दंश भूल जाइए। Bureau report, ETV Bharat.
24 घंटे लगातार खबरें देखने के लिए डाउनलोड करें ETV Bharat app.